रतलाम में सीवरेज के मेंटेनेंस के लिए खोदे गए गड़े में मिट्टी धसने से मजदूर की मौत हो गई थी जिसमें निगम रतक परिवार को 5 लाक रुपे सहायता देगा और रासी कंपनी से वसूलेगा निगम सहित बड़ी कंपनियों को ठेका देकर काम देने पर भी कंपनी के पास कोई संसाधन नहीं होते जिसके कारण बड़ा हाथ से सामने आते रहते हैं रतलाम सहर में शीवरेज के काम गुजरात की कंपनी के पास है और इसका मेंटेनेंस भी जब संसाधन नहीं होते तो ठेका क्यों दिया जाता है संसाधनों की कमी के चलते एक मजदूर की मौत के बाद निगम सफाई कर्मचारियों ने काम बंद कर धरना दिया था और इस घटना की राज्य सफाई कर्मचारी आयोग भुपाल को शिकायद भी की थी कि क्या कुछ आपने इसमें जानकारी हासिल की है और किस तरह से आपने निगम अधिकारी पर निर्टेश किया है देखिए रात को लगभग बारा विजे सफाई कर्मचारियों के प्रतिनितियों का मेरे पास होना आया था कि सुनील गोहर की देखिए सफाई करते हुए मिर्टियों के तत्काल रात को लगभग बारा वच के पांच मिलिट पे रतलाम कमिशनर से बात की और मैंने संग्यान लिया कि इसमें घटना किस कारण हुए रातरी में इनुनों बताया था मट्टी धसने के कारण हुई कि आज रतलाम नगर निगम के महापोर जी और निगम आयुक तो रन अधिकारी मेरे साथ घटना इस तल पर हम गाए वहां में पता लगा कि एक डिर्नेज लाइन चोक थी और चेंबर से उसको खोला जा रहा था तो जेंटिंग मेशीन के पाइप महां टक रहते जिस जगा पे इस्थान पर चोक था रात्री में लगबग साथ 6 बजे के लगबग शाम को 9 फिट गेरा घड़ा किया अंट्रेंड यहने कोई प्रसिक्षित नहीं इस सफाई करमचारियों को केवल चड़ी में नंगा पूरा नीचे उतारा घटनास्तल की मौजुद गवाओं ने भी हमें बताया और अधिकारि का जो नियम है 2013 उस एक्ट के अंतरगत को कोई भी शफाई कामगार अगर वो प्रसिच्षित नहीं पहला तो प्रसिच्षण देना आंको डिने सफाई का इन्होंने पाई